हेलो फ्रेंड्स तो आज हम बताने वाले हैं कि आप है जो आटे के दीपक और लोटे से है जो किस प्रकार से अपनी धरण को ठीक कर सकते हो। तो इसके लिए हम ले रहे हैं सबसे पहले आटे का दीपक। तो आटे का ये दीपक इस तरीके से आपको बना लेना है। मिट्टी वाला दीपक आपको नहीं लेना है, आटे का ही लेना है, वरना है जो क्या स्किन जलने का है जो डर रहता है। फिर एक इस तरीके से बत्ती ले लेनी है, तो फूल बत्ती आपको लेनी है, वो थोड़ा सा तेल में भिगो के रखना आपको इसको। और फिर एक लेना है लोटा। तो आपको बता दें कि कौन सा लोटा है जो आपको लेना है, या इस तरीके का कोई बर्तन है वो भी आप ले सकते हो। बस ध्यान रखना है कि ये जो किनारा है वह चुभने वाला ना हो, एकदम सिंपल सा किनारा होना चाहिए, क्योंकि चुभने वाला होगा तो स्किन के अंदर चला जाएगा तो चोट लग सकती है। और आपको साथ में लेनी है एक माचिस। माचिस से क्या करना है कि आपको ये बत्ती है जो जला लेनी है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो मैं ये बत्ती जला रही हूँ। और फिर है जो इसके बाद आपको ये लोटा थोड़ा सा ऊपर करना है और आपको इस पे रख देना है। देखो हल्का सा ध्यान रखें कि जब आप ये रख रहे हो तो ये बत्ती जलती होनी चाहिए। उसके बाद तो क्या है कि आप इसको रख दोगे तो थोड़ी देर में जो बत्ती आपने जलाई है वो बुझ जाएगी। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है कि कहीं यह है जो बत्ती से हम जल ना जाए, नहीं जलेगी। जैसे आप ये बर्तन ऊपर रखोगे तो बाहर की ऑक्सीजन, बाहर की जैसे ऑक्सीजन वगैरह नहीं मिलेगी तो यह है जो थोड़ी देर रहेगी और फिर यह है जो बुझ जाएगी। लेकिन इसके अंदर एक गैस बनेगी, जिस कारण से यदि आपकी नाभि कहीं भी खिसकी होगी तो वो सेंटर में आ जाएगी। तो थोड़ा सा हल्का सा दबाव देखिए आपको रखना है। ये आप गिलास वगैरह से भी कर सकते हो, बस एक ऐसा बर्तन होना चाहिए जो अच्छे से यहाँ पे टिका रहे और उसका जो किनारा है वो भी सही हो। तो नॉर्मल सा आपको दबाव रखना है। थोड़ी देर में तो ये अपने आप आपकी स्किन को है जो खींचेगा और जो भी बर्तन आप रखते हो वो स्किन से चिपक जाता है। वो थोड़ी देर बाद में है जो आपको उसको उठाना, आपको पाँच या सात मिनट तक है जो इस तरीके से करके रखना और फिर उठा लेना है। मैं सिंपल सा आपको एक तरीका बता रही हूँ बस। तो इस तरीके से आप घर बैठे अपनी नाभि धरण को ठीक कर सकते हो, इसमें आपको किसी तरीके का नुकसान भी नहीं होगा। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.